Hello all and welcome back again in modern history series. Modern history की सीरीज़ में हम लोग देख रहे थे डेवलपमेंट ऑफ ऑफ पॉलिसीज़ के बारे में, जो कि British under British colonial time period पर स्टार्ट हुई थी। इस सीरीज़ में कंटिन्यू करते हैं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने देख रखा था एजुकेशन के बारे में, फिर फेमाइन के बारे में और कुछ और भी इंपॉर्टेंट कमिटीज़ के बारे में देख रखा था। कंटिन्यू करते हैं आगे और सेशन में हम लोग देखेंगे आज Civil Services के डेवलपमेंट, Judiciary के डेवलपमेंट, Police के डेवलपमेंट, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के डेवलपमेंट, जितनी भी चीज़ें हो सकती है वो सारी चीज़ें इसी एक वीडियो में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं Civil Services के बारे में। देखिए, Civil Services या फिर जितने भी तरीके के इंडिया में पॉलिसीज़ डेवलप की गई थी उस सबको समझने से पहले आपको दो अप्रोच समझने की ज़रूरत है। यहाँ पर एक अप्रोच है जहाँ पर 1773 से लेकर के 1813 तक की एक अप्रोच है और 1813 के बाद से दूसरी अप्रोच है। तो 1813 ऑनवर्ड्स ये दूसरी अप्रोच काम करेगी। 1773 से लेके 1813 के बीच में जो ब्रिटिशर थे उनका मानना था, उनका मानना इन द सेंस कि इनको बुलाता है orientalist, they are called as orientalist. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट साहब आएंगे जिनका नाम रहेगा Warren Hastings. Warren Hastings, Warren Hastings का मानना था कि अगर हमें इंडिया में रूल करना है तो हमें इंडियंस को साथ लेकर के चलना होगा, और इस कारण से Indianised version of British policies निकलती थी। इंडियनाइज्ड वर्जन का मतलब ये होता है कि यहाँ पर इंडियंस को ही इंटीग्रेट किया जाता था, इंडियंस को ही पावर पोजीशन दी जाती थी कि चलो ठीक है, अगर चौकीदार बनाना है तो ब्रिटिश, अ, इंडियंस को ही बना देते हैं, Judiciary अगर है तो इंडियन को भी उठा लेते हैं, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है तो चलो ठीक है इंडियंस को भी उठा लेते हैं। तो यहाँ पर जो पॉलिसी हुआ करती थी वॉरेन हेस्टिंग की वो ओरिएंटलिस्ट अप्रोच में होती थी, लेकिन 1813 के बाद से ये एंग्लिसिस्ट हो गई थी। एंग्लिसिस्ट का मतलब कि अब पूरी तरीके से ब्रिटिश ही केवल रहेगा यहाँ पर और इंडियन को हम पोजीशन में नहीं लेंगे, इंडियन को हम लोग दूर रखेंगे, क्योंकि इंडियन है तो कहीं ना कहीं एक इमोशन इंडियन के तरफ भी जुड़ जाएगा। बट ऐसा केवल लोगों ने सोचा था, ऐसा हुआ नहीं। जो इंडियन लोग Civil Services या Police एडमिनिस्ट्रेशन या कहीं पर भी अगर आए हैं तो ब्रिटिश के बंदे बन करके आए थे और उनकी थॉट प्रोसेस, उनकी जो कुछ भी मतलब जो भी एक्शन हुए थे वो सारे के सारे ही ब्रिटिश के ही फेवर में थे। अभी ऐसा हो भी सकता है उनकी ट्रेनिंग इस तरीके से कराई गई हो, या दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि उनके ऊपर में कंटिन्यूसली जो ब्रिटिशर्स थे वो प्रेशर भी बना करके रख सकते थे, प्रेशर बनाए होंगे जिसके कारण से भी ये लोग सारा काम खुद ही करते थे।
तो ये आपका सारा सीन हो गया, जो कि एक थोड़ी सी बैकग्राउंड आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा एक और साहब का नाम मिलेगा जिनका नाम है बेंटिक। बेंटिक साहब का नाम मिलेगा। बेंटिक साहब जो है IAS नहीं बन पाए रहे होंगे, इसीलिए क्या है कि इनको Civil Services की ओर में बहुत ज़्यादा ही इनका Civil Services को लेकर के बहुत ज़्यादा इनका इंक्लिनेशन था। इन्होंने क्या किया था कि चाहे वो Judiciary हो, चाहे वो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन हो, चाहे वो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हो, सारा का सारा पावर दे रखा था डीएम के ही हाथ में, यानी कलेक्टर के ही हाथ में। और इस कारण से ऑब्वियसली कलेक्टर सारी चीज़ों को मैनेज नहीं कर पा रहा था। तो यहाँ पर थोड़ा सा न्यूजेंस हमें देखने को मिलता है, बट स्टिल बेंटिक साहब का ये पूरा का पूरा कारनामा था। अब चलिए वन बाई वन करके ज़रा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं कि आखिर में किस तरीके से ब्रिटिश पॉलिसीज़ आगे बढ़ रही थी और कैसे Civil Services या Judiciary या पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन या कोई भी अदर डेवलपमेंट है वो कैसे आगे बढ़ रहा था। Civil Services के बारे में अगर बात किया जाए तो East India Company had from the beginning carried its trade in the East through servants who were paid low wage but were permitted to trade privately. अब शुरुआत में हो क्या रहा था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, अब वो धीरे-धीरे, जैसे हुआ क्या था कि सेवनटीन, 1764 या 1757 के बाद से प्लासी के वॉर या फिर 1764 बैटल ऑफ this, uh, Buxar के बाद जो कंपनी के बंदे थे वो अब एडमिनिस्ट्रेशन में आ गए थे। एडमिनिस्ट्रेशन में आने के साथ ही साथ में काफ़ी करप्ट हो गए थे। अब कंपनी को फ़ायदा नहीं हो रहा था लेकिन बंदों को बहुत फ़ायदा हो रहा था। अब सीधी सी बात है, यहाँ पर क्या है, कई सारे गिफ्ट वगैरह मिलना शुरू हो गए थे। इवन 1757 के बाद, वॉर के बाद भी जो गवर्नर जनरल था उसे काफ़ी अच्छा खासा गिफ्ट मिला था, करप्शन अमाउंट मिली थी। तो इस तरीके से ये करप्ट हो गई थी बॉडी। धीरे धीरे क्या हुआ कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसका जो रिवेन्यू था, रिवेन्यू वो डाउन होना शुरू हो गया, प्रॉफिट डाउन होना शुरू हो गया। और इस कारण से अल्टीमेटली जो रेगुलेटिंग एक्ट था वो पास किया गया 1773 में। इस 1773 में जब रेगुलेटिंग एक्ट पास किया गया तो यहाँ पर यही कहा गया कि कंपनी के जितने भी बंदे हैं वो अब प्राइवेट ट्रेड अपना बंद कर देंगे और साथ ही साथ में जो गिफ्ट वगैरह ले रहे हैं ये सब के सब आप लोग बंद कर देंगे। इसके अलावा यहाँ पर सैलरी वगैरह में भी इंक्रीज़ देखने को मिलता है। तो बाद में जब company became a territorial power, same servant assumed administrative function, क्योंकि अब ये एडमिनिस्ट्रेशन में पूरी तरीके से आ गए थे 1764 के बाद से। अब ये बहुत ज़्यादा ही करप्ट हो चुके थे। Oppressing local weavers and artisan, merchants and zamindar. अब ये जो ददनी सिस्टम थी उसी के बारे में बता रहा है कि ददनी सिस्टम में यहाँ पर जो भी ब्रिटिशर डिसाइड करते थे, जितना भी अमाउंट डिसाइड करते थे, जो भी डेट डिसाइड करते थे, उसी पर ये सारी चीज़ें होती थी। तो कहीं ना कहीं एक करप्ट भावना, एक करप्ट भावना जो है वो आ चुकी थी।
ब्राइब्स लेना, गिफ्ट लेना, राजा नवाब से, इन सबसे क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया था, एक्सटॉर्शन के रूप में आ गया था। Indulging in illegal private trade they amass told wealth with which they retire to England. तो इस तरीके से यहाँ पर चीज़ें हो रही थी। तो कहीं ना कहीं जो कंपनी है वो लॉस में जाना शुरू हो गई थी। तो कंपनी लॉस में जा रही थी, इस कारण से फिर आगे आने वाले जो भी लोग होंगे किसी तरीके से वो काम करेंगे। तो आगे आने वाले जो लोग थे वो क्लाइव थे और वॉरेन हेस्टिंग थे, और इन लोगों ने अच्छा खासा रोक लगाया था इस करप्शन वाली चीज़ों पर। तो जो हमारे रॉबर्ट क्लाइव साहब हैं, इन्होंने क्या किया, he forced company servant to enter into new covenant with the company by which they were bound not to engage in private trade and accept present from anyone without consent of company. Clive ने यहाँ पर यही अच्छी चीज़ कही थी कि नए एग्रीमेंट्स इसने बना दिए थे और यहाँ से कोई भी प्राइवेट ट्रेड भी नहीं कर सकता था और न ही बिना कंपनी के परमिशन के कोई बंदा गिफ्ट या कोई भी उपहार ले सकता था। तो कहीं ना कहीं ये अब एक मेज़र लगाना शुरू कर दिया गया था करप्टेड अमाउंट पर। तो मेज़र लगाने के साथ साथ में यहाँ पर अब रेगुलेट भी किया जाने लगा था, तो रेगुलेशन भी आ गई थी। सीधी सी बात है, अगर कोई भी सिस्टम करप्ट होगा तो उसको मेजर्स लेने के लिए कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा, और वही रॉबर्ट क्लाइव ने भी किया। रॉबर्ट क्लाइव के बाद से आते हैं कॉर्नवालिस। कॉर्नवालिस की टेक्निक थोड़ी अलग थी। इन्होंने कहा कि देखिए, जब ज़रूरतें ज़्यादा होती हैं, इनकम कम होती है, तो लोग करप्ट हो जाते हैं। तो हमें क्या है कि इनकम को बढ़ा देना चाहिए, ज़रूरतें बढ़ी हैं तो इनकम को भी बढ़ा देना चाहिए, और इसलिए इनको बोला जाता है father of civil services. Even Cornwallis में हम लोग देखेंगे कि ये Civil Services में भी अच्छा खासा इन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया था, इसके अलावा Police में भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दिया था, इसके अलावा Judiciary में भी इन्होंने अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दिया है। तो इनकी जो पॉलिसीज़ हैं या कह लीजिए इनकी जो कंट्रीब्यूशन है वो तीनों ही चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलती है। कॉर्नवालिस ने किया क्या, he enforce the rules against private trade and accepted present and bribe by official with strictness. साथ ही साथ में इन्होंने क्या है कि जो कंपनी के बंदों की सैलरी थी उसको भी बढ़ा दिया था। कॉर्नवालिस ने यहाँ तक कि प्रमोशन भी Civil Services में कह दिया कि सीनियॉरिटी के बेसिस पर होगी, यानी अगर कोई बंदा पाँच साल पहले से अगर मान लेते हैं कि सर्विस कर रहा है तो ऑब्वियस ही बात है उसकी सीनियॉरिटी अब ज़्यादा हो गई है और उसी के हिसाब से भी प्रमोशन भी होगा। अब इससे क्या हो गया कि लोग इंडिपेंडेंट होना शुरू हो गए थे, मतलब अब ये नहीं हो रहा था कि आपस में कम्पीट करें कि मेरा प्रमोशन जल्दी हो जाए, हम ज़्यादा अच्छा फ़ायदा पहुंचाएंगे कंपनी को। तो यहाँ से क्या हुआ कि लोग अब जो है वो चिल पिल पड़ गए कि चलो ठीक है, अब तो सीनियॉरिटी बेस्ड हो गया है, अब कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से थोड़ी सी लिबरलिज्म एक तरीके से कह सकते हैं कि ब्रिटिश फोर्सेस में भी आ गई थी और इस तरीके से यहाँ पर जो करप्शन का माहौल फैला हुआ था वो धीरे-धीरे सही हो गया।
It was laid down officially in 1793 act that, ये भी कह दिया गया था कि जो इंडियंस होंगे वो सर्विसेज में नहीं आएंगे। सर्विसेज में कहने का मतलब ये हो गया कि जो हायर पोस्ट होगी एडमिनिस्ट्रेशन में, जहां पर पाँच सौ, पाँच सौ पाउंड से ज़्यादा एक साल में देना होगा, वो केवल और केवल ब्रिटिशर ही ले सकेंगे। अब ये ब्रिटिशर ले सकेंगे, इसके पीछे दो कारण। पहला, ये एम्प्लॉयमेंट भी प्रोवाइड कर रहे थे, पहली चीज़ employment to the local people provide कर रहे थे, लोकल मतलब कि ब्रिटिश पीपल प्रोवाइड कर रहे थे, और साथ ही साथ में इनको डर था कि इंडियन अगर आएंगे तो ऑब्वियस सी बात है there will be some problem also, हो सकता है कि ये लोग जो है वो इंडियन के फेवर में काम करना शुरू कर देंगे। तो this policy was also applied to the other branches of government, जैसे कि judiciary, police administration, army, engineering, हर जगह पर ये लगा दिया गया था कि 500 पाउंड से ऊपर अगर कोई भी जॉब है तो उसे केवल और केवल ब्रिटिशर के द्वारा ही फिल किया जाए। हालांकि चार्टर एक्ट 1793 में इंडियंस को भी सबऑर्डिनेट पोजीशन होल्ड करने के लिए कहा गया था, लेकिन ये कभी इंप्लीमेंट नहीं होने पाया था, never implemented, this has never implemented. Subordinate place का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे, सबऑर्डिनेट का मतलब होता है कि जो क्लर्कियल जॉब है, जो क्लर्क वाली जॉब है, क्लर्कियल जॉब, या फिर कह लीजिए कि जो प्यून वाली जॉब होती है, वो बेसिकली चार्टर एक्ट 1793 में अलाउ किया था कि इंडियंस को कर लेना चाहिए। अब इसके बाद से आते हैं हमारे वेलेस्ली साहब। वेलेस्ली साहब की अप्रोच थोड़ी सी अलग होती है। ये ओरिएंटलिस्ट हैं, ठीक है, ये ओरिएंटलिस्ट हैं, और इस कारण से इन्होंने कहा कि देखिए अगर कोई ब्रिटिशर इंडिया में अगर हुकूमत करने आ रहा है, यानी कि एज अ सिविल सर्वेंट बन करके इंडियन इंडिया में आ रहा है, तो उसे एक इंडियनाइज्ड वर्जन, इंडियन फील मिलना ज़रूरी है। हो क्या रहा था कि जब भी कोई ब्रिटिशर इंडिया में आ रहा था तो उसे कंफर्ट नहीं लग रहा था, क्योंकि यहाँ की कंडीशन, यहाँ की ज्योग्राफिकल कंडीशन, एडमिनिस्ट्रेटिव कंडीशन, सब कुछ बहुत ही डिफरेंट थी। और इस कारण से इन्होंने कहा कि देखिए जो फोर्ट विलियम आपने बना के रखा हुआ है, इसको इन्होंने तब्दील कर दिया कॉलेज में, और यहाँ यंग जो नए रिक्रूट्स आ रहे थे उनको Civil Services की ट्रेनिंग दी जा रही थी। अब यहाँ से क्या हो रहा था ट्रेनिंग के दौर में, इनको सीधे इंडियन वर्जन की चीज़ें भी मिल रही थी, देखने को भी चीज़ें मिल रही थी, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा था कि ये ज़्यादा बेटर तरीके से ट्रेन हो रहे थे। डायरेक्टर ऑफ द कंपनी, लेकिन बाद में क्या हुआ, डिसअप्रूव्ड हिज एक्शन, और फिर 1806 में वापस से ये इंग्लैंड में हेलबरी में जाकर के ट्रेनिंग होनी शुरू हो गई थी। इसके साथ ही साथ में एक और यहाँ पर फंडा कर दिया गया था कि मिनिमम सेवन ईयर्स इंडिया में आपको रुकना पड़ेगा, मिनिमम सेवन ईयर इंडिया में रुकना पड़ेगा, जो कि अगेन बाद में हटा दिया गया था। अठारह सौ तिरपन तक, अठारह सौ तिरपन तक क्या हुआ कि all the appointments to civil services were made by the directors of East India Company who placated the member of board of control by letting them make some nomination. यहाँ पर होता क्या था कि 1853 तक पहले, 1853 से पहले ओपन था, ओपन मतलब कि केवल और केवल नॉमिनेशन बेस्ड पर था। तो जो हायर क्लास वाले लोग थे वो अपना जुगाड़ पानी लगा करके अपना कंपटीशन से बच करके अल्टीमेटली सिविल सर्वेंट बन जाते थे। लेकिन 1853 के बाद से क्या हुआ कि इन्होंने एक ओपन कंपटीशन बेसिस रख दिया कि नहीं, अब जो Civil Services है वो कंपटीशन के कंपटीशन पर होगा, और इस तरीके से आईसीएस एग्जामिनेशन ये फ्रेम में आया। हालांकि अभी भी आईसीएस एग्जामिनेशन है, पहले नहीं था, या फिर इस तरीके से बोलिए कि एक सेकेंड इसको इरेज करके फिर बात करते हैं। देखिए, या तो नॉमिनेशन बेस्ड पे हो रहा है, नॉमिनेशन 1853 से पहले, ठीक है, और 1853 के बाद में अगर बात करते हैं तो यहाँ पर ये आईसीएस एग्ज़ाम हो रहा है। एग्ज़ाम होने के बाद में अल्टीमेटली पावर आ जाती थी जो सेक्रेटरी ऑफ the state है, सेक्रेटरी ऑफ the state के पास में पावर आ जाती थी कि इसे इंडिया में किस तरीके से ज्वाइन कराना है। अब ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है वो कहाँ कहाँ का, क्योंकि ब्रिटिश की कॉलोनी तो बहुत जगह थी, ऑस्ट्रेलिया में भी थी, अफ्रीका में भी थी, इंडिया में भी थी, चाइना में भी थी, फिर आपका, अ, यूएस के भी कुछ पार्ट में थी। तो ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है वो तीन जगहों के लिए था, म्यांमार के लिए, इंडिया के लिए और साथ ही साथ में इंग्लैंड के लिए। तो ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है वो तीन जगहों की रिक्रूटमेंट करता था, जो इंडिया वाला था। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। तो ही मेड कौन, Wellesley. Wellesley made first attempt to separate administrative and commercial branches. मतलब यहाँ पर इन्होंने अलग-अलग चीज़ें कर दी कि एडमिनिस्ट्रेशन के लिए अगर मान लेते हैं कि कोई IAS बंदा है, यानी कि आईसीएस बंदा है, तो कॉमर्शियल के लिए इन्होंने बोल दिया कि रिवेन्यू सर्विस अलग रहेगी। तो इस तरीके से ये डिवीज़न कर दिया गया था। ये appointed European collector and created nucleus of civil services. तो ये जो वेलेस्ली का काम था, कहीं ना कहीं आप ये देख सकते हैं कि थोड़ा कन्वीनियंट कर दिया गया था इस पूरी की पूरी सर्विस को, और एक तरीके से एक क्लियर कट तरीका निकालने की कोशिश की गई थी, या फिर कह लीजिए कि Civil Services में कैडर ओरिएंटेड चीज़ें इन्होंने काम करना शुरू किया था। तो ये तरीका अपनाया गया था। लेकिन हाँ, कई सारे इनके एक्शंस जो है बाद में रद्द कर दिए गए थे और फिर यहाँ पर चीज़ें थोड़ी अलग हो गई थी। फिर हमारे नेक्स्ट साहब आते हैं जिनका नाम है डलहौजी। इन्होंने क्या किया था, 1853 में इन्होंने अपना एक चार्टर एक्ट निकाला था और यहाँ पर इन्होंने ओपन कंपटीशन कर दिया था कि अब कोई भी अगर नया रिक्रूट आता है, मतलब कोई भी अगर नया Civil Services, अ, न्यू सिविल सर्वेंट बनना चाहता है तो इसे एग्जामिनेशन के थ्रू आना पड़ेगा। तो all the recruit of civil services were to be selected through a competitive exam. लेकिन इस कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जो आइडिया था वो निकाला गया था 1833 में, लेकिन सिर्फ आइडिया ही रह गया, उसे इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। तो इम्प्लीमेंट कब किया गया है, 1853 के बाद से। जब ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम बनाना था तो यहाँ पर एक कमेटी बनाई गई थी under the chairmanship of Macaulay, and किस लिए बनाई गई थी, to advise on regulating regarding age, qualification, subject. मतलब कुल मिलाकर के एग्जाम अगर हो रहा है तो कैसे हो, क्या तरीका अपनाया जाए, किस तरीके की एग्जामिनेशन हो, क्या क्या सब्जेक्ट रहे, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं डलहौजी ने बना दी थी। ठीक है, इस 1853 में जब मैकॉले कमेटी बनाई गई थी तो इस कमेटी की जो रिकमेंडेशंस थी ultimately Indian civil services act 1861 के रूप में बाहर आई थी। अब ये एक्ट बन चुका था। इस एक्ट में क्या-क्या चीज़ें हो गई थी, यही आपकी ओपन कंपटीशन होगा, ओपन कंपटीशन, और इस कंपटीशन में क्या-क्या एग्जामिनेशन होंगी। तो यहाँ पर जो सिलेबस रखा गया था वो ऑब्वियसली नॉट इंडियन रहेगा। तो यहाँ पर क्या है कि लैटिन लैंग्वेज रखी गई थी और एक और language Greek language I guess रखी गई थी, ग्रीक लैंग्वेज। अब इंडियंस के लिए अगर देना है तो इंडियन को पहले लैटिन और ग्रीक देना पड़ता लैंग्वेज का पेपर, तो ये तरीका रखा गया था। इसके अलावा मैट्रिकुलेशन के बाद, मैट्रिकुलेशन टेंथ के बाद में ही अब यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम और यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम के बाद अल्टीमेटली ये लोग दे सकते थे इस आईसीएस का एग्ज़ामिनेशन। तो ये रखा गया था। यानी पहले क्या है, टेंथ ही केवल होती थी और फिर सीधी यूनिवर्सिटी में चले जाते थे। बाद में ट्वेल्थ का फंडा आया है, दो साल और फंडा आ गया है, लेकिन फ़िलहाल ये ही सिस्टम है। तो अगर देखा जाए तो इस समय की मिनिमम एज रखी गई थी 21 ईयर्स एग्जामिनेशन देने के लिए, हालांकि बाद में इसको घटा करके 19 कर दी गई थी, इसके बारे में भी हम लोग अभी देखेंगे। तो Civil Services के लिए एक और फंडा कर दिया गया कि सात साल मिनिमम यहाँ इंडिया में इन्हें रहना पड़ेगा, मिनिमम सेवन ईयर्स इंडिया में रहना पड़ेगा। अब कौन-कौन से इंडियंस थे जो इस Civil Services एग्जामिनेशन को पास किए थे? तो सबसे पहले एक साहब थे जो हमारे सत्येंद्रनाथ टैगोर, ये पहले इंडियन थे जिन्होंने Civil Services एग्जामिनेशन को 1863 में पास किया था विद रैंक 4। इसके अलावा ये ऑथर थे और बहुत तरीके की चीज़ें किए हुए थे। इसके अलावा S N Banerjee, R C Datta, Bihari Lal Gupta और साथ ही साथ में सुभाष चंद्र बोस, ये लोग भी जो है अल्टीमेटली ये लोग भी एग्जामिनेशन पास किए हुए थे। एज वाइज अगर बात किया जाए तो क्या एज रही थी, तो एज को लेकर के बहुत सारे लिमिटेशंस, बहुत सारे चेंजेस वगैरह किए गए थे। 1859 में ये एज पहले 22 इयर्स रखी गई थी, बाद में इस चीज़ को घटा करके 21 ईयर कर दिया गया और फिर बाद में जब लिटन साहब आए थे तो लिटन ने इस एज को और घटा करके 19 ईयर कर दिया था और फिर 1892 में ये 21 ईयर कर दिया गया था। एक बार आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि ये जो एज लिखी गई है, this is maximum permissible age, this is maximum permissible age, ठीक है। मिनिमम की कोई बात नहीं थी, मैक्सिमम की ये एज हुआ करती थी कि हाँ ठीक है ऐसी। जैसे इनफैक्ट अगर देखेंगे आज की डेट में आर्मी में जब भी रिक्रूटमेंट होती है तो उसकी एक मैक्सिमम एज होती है 23 और कुछ चीज़ों में 24, 25 तक चले जाते हैं ओटीए वगैरह में। लेकिन ये अर्ली एज पर ही लिया जाता है। क्यों? क्योंकि अर्ली एज पर माना जाता है कि यहाँ पर बंदे का जो ब्रेन है वो उतना ज़्यादा डिस्टॉर्ट नहीं हुआ है, डिस्टॉर्ट ही कहा जाएगा, ताकि इनकी ट्रेनिंग कराई जा सके और इनको जो है एक बेटर तरीके से इंडियन ब्लड में एक ब्रिटिशर को डाल ढाला जा सके। तो ये तरीका अपनाया जाता था ब्रिटिशर के द्वारा और इसीलिए यहाँ पर भी जो एज लिमिट वगैरह हुआ करती थी काफ़ी कम होती थी। इस एज लिमिट में भी हमारे इंडियंस लोगों ने इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई किया था इंडियन होते हुए। देखिए examination was not tough in the sense कि एज कम है, एग्जामिनेशन इसलिए टफ था क्योंकि एक इंडियन बंदा इंडियन परिवेश में पला बढ़ा है, यहाँ की एजुकेशन सिस्टम मिली है, लेकिन इसे जब एग्ज़ाम देना होगा तो ये ब्रिटिश सिस्टम में जा करके इसे एग्ज़ाम देना होगा and it became very really very tough examination. आगे बात किया जाए तो हमारे लिटन साहब आते हैं। लिटन साहब ने क्या किया था, तो स्कॉलरशिप स्कीम एक इंट्रोड्यूस किया गया था कि इन्होंने कहा जो भी इंडिया, इंडिया में भी जो बढ़िया टैलेंट है उसको आप उठाइए ना, उसको आप उठाइए और इसे एक ब्रिटिश बंदा बनाइए। ब्रिटिश बंदा कैसे बनाएंगे, उसके ऊपर में इंट्रोड्यूस करके और उसको दिखा करके that you are very different from these Indian people. तो ये एक स्कॉलरशिप स्कीम शुरुआत में रखी गई थी 1868 में to give assistance to talented Indians. इसके अलावा इन्होंने एक नई टेक्निक स्टार्ट की थी, स्टैट्यूटरी Civil Services. इस स्टैट्यूटरी Civil Services में क्या कहा गया, इसमें यह कहा गया कि जो भी इंडिया के हाई क्लास के लोग हैं, इस इंडिया के हाई क्लास के लोगों को हम लोग Civil Services में इंटीग्रेट करते हैं। तो यहाँ पर यही देखिए 18 एक तरीके से 1813 के बाद से पहली बार ऐसा हुआ था कि यहाँ पर इंडियन पीपल को रखा गया था। तो स्टैट्यूटरी Civil Services में यह कहा गया कि one by six of the total vacancy to be nominated from high class high status Indian families and member of this service had lower status lower salary and they became ultimately critical. तो यहाँ पर जो है स्टैट्यूटरी Civil Services की जब बातें कही गई थी तो कहा तो गया था, लेकिन बाद में इस चीज़ को हटा दिया गया था, ये इम्प्लीमेंट नहीं किया गया था, इम्प्लीमेंटेड नहीं हुआ, ठीक है। तो स्टैट्यूटरी Civil Services में ध्यान रखना है कि ये नॉमिनेटेड पोस्ट थी और, और सिर्फ और सिर्फ Indian high family, Indian family से ही बंदे को उठाया जा सकता था। इसके बाद से डिफरेंट डिफरेंट कमिटीज़ बनाई गई थी, जैसे एक कमेटी बनाई गई थी जो एचिसन कमेटी कहलाती है, 1886 में इन्होंने अपनी रिकमेंडेशन दी थी। इन्होंने कहा कि स्टैट्यूटरी सर्विसेज जो है इसको अबॉलिश कर देना चाहिए क्योंकि नॉमिनेशन से आ रही है तो इसको अबॉलिश कर देना है। दूसरा, एग्जामिनेशन केवल और केवल ब्रिटेन में होगा, हालांकि उन्होंने रिकमेंडेशन में ये कहा था कि इंडिया में भी करवाई जानी चाहिए, तो इंडिया में भी एक जगह बना लीजिए, बट एज सच इम्प्लीमेंट नहीं हुआ था, केवल और केवल ब्रिटेन में ही हुआ था। इसके अलावा इन्होंने क्या है कि प्रोविंशियल सर्विसेज को स्ट्रेंथन करने पर बातें कही थी। प्रोविंशियल सिस्टम का मतलब हो गया, जैसे कि अभी नीचे ही बात करते हैं, जैसे क्या है कि इन्होंने इस्टेब्लिश करने के लिए बोला इंपीरियल, प्रोविंशियल और सबॉर्डिनेट Civil Services. कहने का मतलब ये है, इंपीरियल का मतलब हो गया एक तरीके से जो आज की डेट का Civil Services एग्जामिनेशन है वो सेंट्रल लेवल पे होती है और इसको हम लोग बोलते हैं कि ये इंपीरियल सर्विसेज है। प्रोविंशियल का मतलब ये हो गया कि जो state pcs एग्जामिनेशन होती है उनके बारे में बातें कही जा रही हैं। और तीसरी है सबॉर्डिनेट Civil Services, ये जो एसएससी का एग्ज़ाम होता है वो है बेसिकली कि सबॉर्डिनेट Civil Services, जहाँ पर क्लर्कियल पोस्ट वगैरह ये निकाली जाती है।
अब यहाँ पर एचिसन कमेटी ने यह भी कहा था कि जो प्रोविंशियल कमेटी है, जो प्रोविंसेस वगैरह में है, प्रोविंशियल Civil Services, इसके भी कुछ हमें प्रमोशन दे देने चाहिए, प्रमोशन दे देने चाहिए और प्रमोशन दे करके अल्टीमेटली इनको भी Civil Services वगैरह में इंटीग्रेट करना चाहिए। एचिसन कमेटी के बाद में नेक्स्ट कमेटी आती है जिनका नाम है इस्लिंगटन कमेटी। इस्लिंगटन कमेटी को हम लोग और भी नामों से जानते हैं, जैसे मॉन्टफोर्ड, मॉन्टफोर्ड इस्लिंगटन कमेटी। तो दोनों ही कमेटी एक ही है, कोई अलग नहीं है। इन्होंने कहा कि simultaneous examination in London and India, लेकिन ये भी इंप्लीमेंट नहीं होने पाया। यहाँ पर इन्होंने कहा कि one by three of the Indians को हमें इंक्रीज करना होगा, annual increase by 1.5 in the superior civil services. कहने का मतलब यहाँ पर यह है, ये कमेटी बनाई गई है 1912 में और ये इस कमेटी की रिकमेंडेशन आई थी 1915 में। उससे पहले 1909 का, 1909 का मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आ चुका था और इस रिफॉर्म में बोला गया था establishment of responsible government. Responsible government के बारे में यहाँ पर बोला गया था कि इंडिया में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है वो स्थापित करनी चाहिए। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कब बनेगी? जब इंडियंस का भी इंटीग्रेशन किया जाएगा इस Civil Services में। तो ये कहा गया कि वन बाई थ्री पर, मतलब 33% इंडियंस को एनुअल इंक्रीज ऑफ 1.5% के साथ ही साथ में सुपीरियर Civil Services में ले आना होगा। कब तक ले आना होगा? जब इंडियन का और यूरोपियंस का 50-50 शेयर न हो जाए। तो ये काम कहा गया था इस इस्लिंगटन this Montfort Islington committee के द्वारा, क्योंकि इन्हें रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट ले आनी थी। इसके अलावा साइमल्टेनियस एग्जामिनेशन होना शुरू हो गए थे 1922 से, और इस तरीके से जो ब्रिटिशर है उनके ऊपर में एक प्रेशर बढ़ गया था, क्योंकि अब इंडियन भी कम्पीट करने लगे थे और साथ ही साथ में आधी एम्प्लॉयमेंट इंडियन खा गए थे। लास्टली एक और कमेटी बनाई जाती है जिसका नाम है ली कमीशन, और ये 1923 में बनाई गई थी। अब यहाँ पर जो टॉप सर्विसेज हैं जैसे Civil Services, इसके अलावा Police सर्विसेज। अब देखिए एक चीज़ ध्यान रखना है, ये जो पुलिस सर्विस है ये इंडिया लेवल पर ब्रिटिशर के द्वारा नहीं बनाई गई थी। ब्रिटिश ने कभी भी ऑल इंडिया पुलिस सर्विस नहीं बनाया था, ये प्रोविंशियल बेसिस पर ही थी, ये प्रोविंशियल बेसिस पर ही थी। तो आईपीएस मत लिखिएगा, आप इसको पीपीएस ही बोल सकते हैं, प्रोविंशियल पुलिस सर्विस। इसके अलावा इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, अब ये जो आपका सर्विसेज, ये जो पोस्ट है, इस पर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने बोला कि it should have the power of recruitment and should continue to do so. अभी तक जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट के पास में पावर होती थी कि यही केवल सर्विसेज में नॉमिनेट कर सकता था, या फिर कोई रिक्रूट आ रही है, जीत मतलब एग्जामिनेशन कंप्लीट करके आ रहा है, तो भी रिक्रूटमेंट का काम इसी state of secretary of state के पास में ही था और इसी को कंटिन्यू करने को भी बोला गया। इसके अलावा ये कहा गया आईसीएस के लिए 10% of the superior post to be filled by appointment of provincial services.
जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि धीरे धीरे जो भी प्रोविंसेस के सर्विस के लोग हैं उनको भी Civil Services में लेकर के आना है। तो टेन परसेंट जो है ये बोला गया था कि जो सुपीरियर पोस्ट है उसको भी प्रमोशन से उठाया जाए, तो प्रमोटेड पोस्ट बेसिकली यहाँ पर बनाई गई थी। इसके अलावा पब्लिक सर्विस कमीशंस को भी इस्टेब्लिश करने की बात कही गई थी 1923 में, और इसी को लेते हुए जो भी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशंस है उनको बना दिया गया था, जैसे upppcs वगैरह फिर यहीं से स्टार्ट हो गया था। सैलरी में इंक्रीज़ करने को कहा गया। इसके अलावा जो एग्जिस्टिंग IAS ऑफिसर्स हैं जो मतलब रिटायर्ड हो गए उनको पेंशन की बातें भी कही गई थी। तो कुल मिलाकर के ये पूरी की पूरी रिक्रूटमेंट में तरीके अपनाए गए थे। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ले आ दिया गया था, जहां पर जो पब्लिक सर्विस कमीशंस हैं स्टेट वाली उनको इस्टेब्लिशमेंट करने के लिए एक्ट आ गया था, क्योंकि ये देखिए after all this is a committee और ये रिकमेंड करेगी। इन सब की रिकमेंडेशन 1935 में आ गई थी और इस तरीके से पब्लिक सर्विस कमीशंस और ICS और पीसीएस इन लोगों के बारे में इसमें एक्ट में बना दिया गया था। तो ये तरीका अपनाया गया था 1935 में। हालांकि after independence we have change a lot, हम लोगों ने कई सारी चीज़ें चेंज कर दी हैं। हम लोगों ने कैडर सिस्टम भी चेंज किया है, साथ ही साथ में हम लोगों ने सर्विसेज में भी थोड़े मोड़े चेंजेस लेकर के आए हैं। We have integrated new services also. तो ये तरीके अपनाए गए हैं और साथ ही साथ में कॉन्स्टिट्यूशन में भी इनको जगह दी गई है कि these post will be constitutional post, और इसमें आर्टिकल नंबर 312 में बताया गया है कि ऑल इंडिया सर्विस के बारे में क्या चीज़ें होती हैं। ठीक है, so this is all for, uh, civil services development. Next हम लोग बातें करेंगे Police सर्विस के बारे में। तो फटाफट, अच्छा Police से पहले हम लोग देख लेते हैं जरा जुडिशियल सर्विसेज के बारे में, जुडिशियल डेवलपमेंट के बारे में। ओके, आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास आती है जुडिशियल डेवलपमेंट। जुडिशियल डेवलपमेंट में भी देखिए मोर और लेस चीज़ें वही हैं। यहाँ पर भी अगर हम लोग देखें उस समय किस तरीके से जुडिशियल चीज़ें चल रही थी, तो जब मुग़ल पीरियड था तो मुग़ल पीरियड के दौरान में जो मुग़ल एम्परर था यही अपने आप में सर्वे सर्वा होता था। इसके अलावा दीवाने आम, दीवाने खास, ये सब चीज़ें हुआ करती थी जो जुडिशियल एक्टिविटीज़ करती थी। लेकिन जैसे ही फिर कंपनी आती है और 1757 और 1764 के बाद से चीज़ें जब यहाँ पर बदलती हैं तो ये खुद में सिस्टम में लैक फेल फेस करना शुरू कर देती हैं और इस कारण से यहाँ पर क्या है कि ये लोग अपना जुडिशियल डेवलपमेंट भी करना शुरू कर देते हैं। तो जुडिशियल चेंजेस ये बहुत ही धीरे-धीरे किए गए थे। एज जो कंपनी थी वो ट्रेड में ज़्यादा इंटरेस्ट रखती थी, लेकिन क्या है कि कुछ ना कुछ जो है इंटरनल अफेयर होते ही रहते थे कंपनी के कंट्री के साथ में, और इस वजह से क्या है कि इन्हें lack of uniformity of law मिलते जिस जिसके कारण से जुडिशियल चेंजेस करना इनकी अब मजबूरी बन गई थी।
आगे बात किया जाए तो वॉरेन हेस्टिंग्स साहब हमारे आते हैं। तो वॉरेन हेस्टिंग्स साहब क्या करते हैं कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक दीवानी अदालत और फौजदारी अदालत बना देते हैं। दीवानी कहने का मतलब हो गया कि यहाँ पर सिविल, सिविल मामले सुने जाते थे और फौजदारी का मतलब हो गया यहाँ पर क्रिमिनल मामले सुने जाते थे। इसके अलावा यहाँ पर एक ओवरऑल कोर्ट बनाई गई थी या फिर बोल सकते हैं हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील बनाई गई थी जो कि कोलकाता में थी, और ये सरदार दीवानी अदालत और सरदार निज़ामत अदालत के नाम से जानी जाती थी। यहाँ पर भी सेम चीज़ें हैं, दीवानी अदालत का मतलब सिविल हो गया और निज़ामत का मतलब हो गया जो क्रिमिनल केसेस अटेम्प्ट करते थे, देखते थे। अब यहाँ पर जो है कोर्ट तो बना दी गई है, कोर्ट बना दी गई है, लेकिन क्या कोई रूल है, कोई लॉ है, क्या कोई आईपीसी वगैरह है क्या? फ़िलहाल अभी नहीं। तो अभी ये लोग क्या करते थे, जो भी हिंदू लॉ है या फिर जो भी मुस्लिम लॉ है, इन्हीं के बेसिस पर ही केवल और केवल ट्रायल किया जाता था और यहीं से ये नियम कानून या फिर जो भी जजमेंट आती थी वो निकाली जाती थी। और इस तरीके से इन्होंने क्या है कि हिंदू और मुस्लिम लॉ को भी कोडिफाई करना चाहा। 1776 के दौरान में कोड ऑफ गेंटू लॉ प्रिपेयर किया गया, जो बेसिकली मनुस्मृति ही थी। ये जो मनुस्मृति थी ये राजपूत इलाके में इसी के थ्रू जजमेंट वगैरह दिया जाता था और यहीं से ये चीज़ पिक की गई थी। इसके बाद विलियम जोन्स ने अपनी एशियाटिक सोसाइटी बनाई थी। कोलब्रुक ने भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया था। किस तरीके का कंट्रीब्यूशन? हिंदू लॉ को प्रिपेयर करने का कंट्रीब्यूशन इन दोनों लोगों ने दिया है। तो इन दोनों लोगों का नाम तो आपको याद ही रखना है। इसके अलावा इन्होंने फतवा आलमगीरी को भी ट्रांसलेट करने की कोशिश की थी, क्योंकि सीधी सी बात है, it was not in English and that is why it has to be converted in English. फिर हमारे पास नेक्स्ट गवर्नर जनरल आते हैं जो है कॉर्नवालिस। कॉर्नवालिस ने 1793 में अपना एक कॉर्नवालिस कोड निकाला था, जहां पर यह बोला गया कि Judiciary और एग्जीक्यूटिव अब अलग-अलग रहेंगे। अभी तक क्या था कि Judiciary में जो गवर्नर जनरल थे उनका इंटरफेरेंस था, उनकी एक वीटो पावर एक तरीके से थी। लेकिन फिर क्या हुआ, एग्जीक्यूटिव और Judiciary को अलग-अलग कर दिया गया और इस तरीके से कोड ऑफ रेगुलेशन एक फॉलो किया गया। इसके अलावा नए कोर्ट भी खोले गए थे। अब सीधी सी बात है, कॉर्नवालिस साहब हैं बंगाल में, तो इलाके में कोर्ट कहाँ कहाँ खोले जाएंगे? ऑब्वियस सी बात है बंगाल में ही खोले जाएंगे। तो बंगाल में उस समय आता था बी बी ओ, बी का मतलब हो गया बंगाल, बी मतलब हो गया बिहार और ओ मतलब हो गया उड़ीसा। तो ये इलाके होते थे बंगाल के, बिहार के और उड़ीसा के इलाके थे यहाँ पर। अब बंगाल में, बिहार में क्या होगा, पटना हो जाएगा। बंगाल में इलाका है ढाका, वहाँ पर भी कोर्ट लग गई। कलकत्ता में कोर्ट लगी पड़ी है, मुर्शिदाबाद में भी कोर्ट लग गई। और इस तरीके से यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और कलकत्ता लेवल पे, यानी कि जो दीवानी अदालत है और साथ ही साथ में जो सरदार दीवानी अदालत है, ये दोनों के दोनों लग गई हैं। अब जो प्रोविंशियल लेवल पर जो कोर्ट वगैरह लगाई गई थी, जैसे कि आपका पटना, ढाका या जो भी चीज़ें हैं, इनको बोला गया कोर्ट ऑफ सर्किट, क्योंकि ये हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील नहीं था, हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील बनाया गया था जो सरदार निज़ामत या फिर सरदार दीवानी थी। तो इस तरीके से सिस्टम में स्मूथ करने के लिए ये जुडिशियल सिस्टम अपनाया गया था फ़िलहाल उस समय पर। फिर उसके बाद से एक सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश कर दी गई थी रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत। तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत जो है सुप्रीम कोर्ट कहा गया कि कोलकाता में रहेगा। ये जो सुप्रीम कोर्ट थी यहाँ पर एक चीफ जस्टिस और साथ ही साथ में तीन और जुडिशियल ऑफिसर्स होते थे। This court was established at Madras in 1800 and Bombay में फिर 1823 में इस्टेब्लिश कर दिया गया था। जो फर्स्ट चीफ जस्टिस थे वो थे इम्फ। तो नाम याद रखना, इम्फ का नाम भी कई बार पूछ लिया जाता है। फिर इसके बाद आते हैं हमारे बेंटिक साहब। बेंटिक साहब के बारे में हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है कि इनको सिविल सर्वेंट से बड़ा प्रेम था, तो ये सिविल सर्वेंट्स को ही सारा का सारा पावर दे देते थे, यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है उसी को सारे पावर दे दिए गए थे, चाहे वो जुडिशियल पावर हो, चाहे वो सिविल के पावर हो, या फिर चाहे वो पुलिस के पावर हो, तो सारे पावर दे दिए गए। जब सारे पावर दे दिए जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर एक मेश क्रिएट हो जाएगा और साथ ही साथ में जो सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा कोलैप्सिंग सिचुएशन में आ जाएगा। इस कारण से यहाँ पर एक कमेटी, एक लॉ कमीशन डिफाइन किया गया था, लॉ कमीशन मैकॉले के अंडर में, और इन्होंने फिर अल्टीमेटली अपनी रिकमेंडेशन दी थी। तो इन्होंने क्या किया, जो भी ये कोर्ट ऑफ सर्किट, मतलब कि जो भी अलग-अलग कोर्ट बनाए गए थे, इनको पहले अबॉलिश किया गया, और जो ये appeal and the work was ultimately transfer to commissioner, फिर डिस्ट्रिक्ट जज, और अल्टीमेटली किसको दिया जाएगा, वही IAS आदमी को दिया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को दे दिया जाएगा। He raised the status and power of Indians in the judicial services and appointed them to high of high post. First law commission जो होता है वो मैकॉले ने बनाया था बेंटिक के द्वारा, और इस तरीके से आईपीसी बना दी गई थी। हालांकि ये जो सिस्टम था आईपीसी को प्रिपेयर करने का केवल और केवल स्ट्रक्चरिंग का काम यहाँ पर किया गया था, क्योंकि ये आईपीसी उस समय फेल हो गई थी, बना नहीं पाए थे। बाद में फिर 1859 में इस चीज़ को बना करके सेकेंड लॉ कमीशन के द्वारा फिर पास किया गया था। तो ये तरीका अपनाया गया था आईपीसी के भी द्वारा। इसके बाद हमारी नेक्स्ट आती है वो है चार्टर एक्ट 1853। चार्टर एक्ट 1853 में नए कमीशंस बनाए गए और इस नए कमीशन ने अल्टीमेटली हाई कोर्ट के हाई कोर्ट के क्रिएशन को इसने रिकमेंडेशन दिया। अब जो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट और दीवानी, सरदार दीवानी, ये सब चीज़ें, इस चीज़ को अमलगमेट कर दी गई थी और एक बना दी गई थी। अब पूरे सोसाइटी में uniform code of civil and criminal procedure start हो चुके थे। तो बेसिकली देखा जाए अगर तो एक मुग़ल सिस्टम से चीज़ें स्टार्ट हुई थी और ये अब सिस्टम में एक तरीके से यूनिफॉर्म हो गई थी, प्रोविंशियल हो गई थी। अब अल्टीमेटली क्या किया जाएगा इसको यूनिफॉर्म और प्रोविंशियल से, now it will be like integrated and independent judiciary, integrated and independent judiciary इसमें कन्वर्ट हो जाएगी अल्टीमेटली आगे जा कर के। 1935 तक ये सारी चीज़ें हो जाती हैं।
Indian high court act 1861 pass किया गया और इससे कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में हाई कोर्ट इस्टेब्लिश कर दी गई। जो फर्स्ट इंडियन चीफ जस्टिस थे वो थे रमेश चंद्र मित्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना है इनको क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। 1935 में जाकर के अल्टीमेटली ये कह दिया गया कि जो भी प्रोविंसेस हैं वहाँ पर एक हाई कोर्ट होंगी और जो भी मतलब फेडरल है, फेडरल लेवल पे हमें एक सुप्रीम कोर्ट चाहिए होगा और यही सुप्रीम कोर्ट आगे जा कर के integrated highest court of appeal बन गया। कब? 1950 में, जब आज़ाद हो गए थे हम लोग। तो ये पूरी डेवलपमेंट्स हैं जुडिशियल को लेकर के, Judiciary को लेकर के यही सारी डेवलपमेंट्स हैं। कुछ यहाँ पर छोटे-छोटे फैक्ट्स भी हैं जिनको ध्यान रखना है, जैसे कि racial discrimination it was present in system of law. European British subject were under Supreme Court alone till 1836। इसके अलावा कुछ बिल्स भी लाए गए थे और उस बिल में क्या, बिल से पहले क्या था कि जो यूरोपियन थे उनका ट्रायल केवल यूरोपियन कर सकते थे, जबकि इंडियन का ट्रायल यूरोपियन और इंडियन दोनों ही कर सकते थे। तो इस चीज़ को लेकर के एक प्रिविलेज्ड पोजीशन थी और प्रिविलेज्ड पोजीशन जो सिविल मैटर की थी उसे बाद में 1835 में अबॉलिश कर दी गई थी। Privilege in criminal matter remained in principle and they could be tried only by European जजेज and magistrate only. तो केवल इन्हीं लोगों को पावर दी गई थी। हालांकि लॉर्ड रिपन के टाइम पर एक इल्बर्ट बिल आया था और कोशिश की गई थी ये जो प्रिविलेज है उनको भी ख़त्म करने की, लेकिन ये बिल ही कोलैप्स कर गया क्योंकि यहाँ पर स्ट्रांग अपोजिशन और कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो रुक गई थी। According to it they would be tried by jury of which not less than half member would be European और अमेरिकन। तो ये पूरा का पूरा डेवलपमेंट है Judiciary को लेकर के। Judiciary में ज़्यादा कोई चीज़ें नहीं है, बट हाँ जो भी चीज़ें हैं they are important and they can be asked in your prelims, either prelims examination और इन मेंस एग्जामिनेशन। आगे हमारे पास देखा जाए तो नेक्स्ट आती है हमारी Police एडमिनिस्ट्रेशन। Police एडमिनिस्ट्रेशन को भी फटाफट देख लेते हैं। Police एडमिनिस्ट्रेशन में अगर देखा जाए तो देखिए यहाँ पर भी शुरुआत वैसे ही होती है। यहाँ पर भी मुग़ल सिस्टम चलता है और मुग़ल सिस्टम में यहाँ पर फौजदार और आमिल साहब होते थे। फौजदार और आमिल होते थे। ये जो फौजदार और आमिल थे ये बेसिकली जो भी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है उसको ये मेंटेन करते थे, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन। इसके अलावा थाना वगैरह ये सब ब्रेन चाइल्ड है किसका, मोहम्मद बिन तुगलक का। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने इस थाना सिस्टम को बेसिकली बनाया था, लेकिन बाद में यही सब चीज़ें, इनफैक्ट यही सब चीज़ें आगे जाकर के कैरी फॉरवर्ड होती रहीं। लेकिन एक यूनिफॉर्म लॉ की मिसिंग एलिमेंट मिल रहा था ब्रिटिशर को और इस कारण से इन्होंने भी Police एडमिनिस्ट्रेशन में सुधार किए, Police एडमिनिस्ट्रेशन में भी रीस्ट्रक्चरिंग किया। In the matter of police administration British went ahead as there was no developed policing system in Britain. Interesting बात यहाँ पर यह है कि जब, जब Police एडमिनिस्ट्रेशन की शुरुआत इंडिया में करी जा रही थी उस समय तक कोई भी पुलिसिंग सिस्टम ब्रिटेन में नहीं था। ब्रिटेन भी पुलिसलेस सिस्टम में चल रहा था। जो इंडियन एम्पायर्स और जमींदार थे they had made their own law and regulation, और इस वजह से क्या है नॉन यूनिफॉर्मिटी थी और काफ़ी वियर्ड लॉ भी थे।
इसके बाद जब वॉरेन हेस्टिंग आते हैं तो ये जो फौजदार और आमिल वाला सिस्टम है पहले इसको अबॉलिश कर दिया जाता है, लेकिन बाद में हालांकि रिस्टोर कर दिया था इन्होंने, बट फिर भी फर्स्ट टाइम इन्होंने अबॉलिश कर दिया था। फिर हमारे कॉर्नवालिस साहब आते हैं और कॉर्नवालिस साहब ना सिर्फ Judiciary बल्कि सिविल और सिविल और पुलिस सिस्टम में भी अच्छा खासा अपना कंट्रीब्यूशन दिए हुए हैं। इन्होंने एक अपना एक पुलिस सिस्टम क्रिएट किया। इस पुलिस सिस्टम में ज़रा ध्यान से ये समझना है। देखिए इन्होंने क्या किया, चौकीज बनाई, चौकीज बनाई और चौकी के नीचे क्या आता था, एक विलेज होती थी। तो विलेज के लिए इन्होंने रखा विलेज हेडमैन, ठीक है, विलेज हेडमैन या विलेज वॉचमैन जो भी बोलना चाहे, ठीक है, ये बंदा रहता था। या फिर इसी को बोल सकते हैं कि ये बंदा है चौकीदार, पहरेदार, जो भी है, ठीक है, क्योंकि रात में विलेज वगैरह एरिया में डकैती होती थी, डकैती को रोकने के लिए काम किया गया था। और ब्रिटिशर को अगर अपॉइंट किया जाता तो यहाँ पर ब्रिटिशर खुद पिट जाते, और इस कारण से यहाँ पर पोजीशन रखी गई थी इंडियंस की, कि इंडियन ही केवल और केवल ये हैंडल कर सकते हैं, because they know, they know the डकैत्स very well. चौकी पर, चौकी की जो एक तरीके से कह लीजिए कि जो पावर दी गई थी वो दी गई थी जो यहाँ का दरोगा था। तो दरोगा की पोस्ट बेसिकली क्रिएट की गई और दरोगा की पोस्ट को चौकी पर रखा गया। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पोजीशन देनी थी वो दी गई थी डीएसपी को। डीएसपी का मतलब हो गया deputy superintendent of police, DSP को दिया गया था ये पावर। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो Cornwallis relieved the zamindar of their police function and established a regular police force to maintain law and order. Interestingly, this put India ahead of Britain where a system of police had not developed yet. Cornwallis established a system of circle या फिर थाना हेडेड बाई अ दरोगा। तो यही दरोगा बेसिकली थाना के बेसिस पर बना दिया गया था। बाद में the post of district superintendent of police यानी कि जो डीएसपी है वो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को हेड, मतलब कि हेड करना है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, ये बना दिया गया था। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ये चीज़ें कर दी गई थी। इंडियंस को फिर से एक्सक्लूड कर दिया गया था, सारे ही सुपीरियर पोस्ट थे, यानी कि जो दारोगा पोस्ट है या फिर जो आपका डीएसपी पोस्ट है यहाँ पर केवल और केवल यूरोपियन ही अपॉइंट हो सकते थे। और जबकि विलेज की जो ड्यूटीज़ होती थी police continue to perform by the village watchman who are maintained by the villagers, यानी कि यहाँ पर जो है इंडियन बंदा ही होता था। तो ये इंडियन बंदा विलेज हेडमैन का काम करता था या फिर विलेज वॉचमैन का काम करता था। इसके बाद हमारे नेक्स्ट साहब आते हैं जिनका नाम है लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो क्या करते हैं, लॉर्ड मिंटो ने एक एसपी अपॉइंट किया फॉर द डिवीज़न। यहाँ पर इन्होंने क्या काम किया था, इस डिस्ट्रिक्ट लेवल से ऊपर उठ करके आगे प्रोविंस लेवल पर जब बातें की गई तो उन्होंने क्या किया, एक एसपी बनाया, डीएसपी के बाद एक एसपी बनाया, लेकिन इसको स्पाई का काम दिया गया। इन्होंने कहा कि देखो जो भी स्पाई है या जो गोविंदराज हैं बेसिकली, जो एक तरीके से समा मतलब कि इंफॉर्मेशन को इधर से उधर करते हैं। सो यहाँ पर क्या है कि ये एक नया काम इन्होंने शुरू किया था लॉर्ड मिंटो ने। हालांकि ये काम जो होता है आगे जाके बहुत ही वर्स्ट साबित हुआ और ये पता चला कि डकैती से भी ज़्यादा ये ख़तरनाक चीज़ निकल करके आ रही है। इसलिए 1814 में जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर थे उन्होंने इस दरोगा की पोस्ट को और इसके नीचे की पोस्ट को ख़त्म कर दिया, एक्सेप्ट इन बंगाल, बाकी सारी चीज़ें ख़त्म कर दी गई थी। तो जो ये चौकी की पोस्ट है और ये पोस्ट है ये ख़त्म हो गई और केवल और केवल जो टॉप टू पोजीशंस है केवल यही अब रह गई थी। आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास आते हैं लॉर्ड बेंटिक। लॉर्ड बेंटिक के बारे में हम लोगों ने बात कर रखा था, ये सारे के सारे सिविल, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन मतलब IAS वालों को ही सारी पावर दे देते थे। यहाँ पर भी वही किया गया, जो ऑफिस ऑफ एसपी था इसको अबॉलिश कर दिया गया और जो कलेक्टर या फिर मजिस्ट्रेट था बेसिकली उसी को पुलिस का सारा का सारा पावर दे दिया गया। और यही रीज़न है कि एसडीएम आज भी एसडीएम मोर पावरफुल है than a police system in state. ठीक है, फिर इसके बाद से नेक्स्ट साहब आते हैं जिनका नाम है लॉर्ड ऑकलैंड। लॉर्ड ऑकलैंड ने क्या किया, इन्होंने वापस से जो दारोगा की पोस्ट को अबॉलिश कर दिया गया था मिंटो के द्वारा, उसे वापस से अपॉइंट कर दिया गया और यहाँ पर अब इनकी पे और स्टैंडिंग यानी कि पोजीशन दोनों ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग रखी गई थी। 1860 में अब क्या हुआ, 1860 तक आते आते ये 1859 में आईपीसी बन गई थी। तो अब इनके पास एक प्रॉपर रेगुलेशन थी कि क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं। तो government appointed a commission to look into the administration of the police. This has revamped the full police system in India. Police became provincial organisation and administered by local government concern. यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो आईपीएस सर्विस होती है फिलहाल इंडियन पुलिसिंग सिस्टम, ये इंडिया में इंडिपेंडेंट इंडिया में आई थी, मतलब कि आईपीएस को ब्रिटिशर ने इंट्रोड्यूस नहीं किया है, ये ध्यान रखना है। ब्रिटिशर के टाइम पर ये आईपीएस नहीं होती थी, ये पीपीएस होती थी, यानी कि प्रोविंशियल पुलिस सिस्टम। और ये provincial police system local government के द्वारा ही हैंडल की जाती थी, ये ध्यान रखना है। अब यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें की गई, यहाँ पे जो प्रोविंस लेवल है, स्टेट लेवल है, उस पर आईजी की नियुक्ति कर दी गई, इंस्पेक्टर जनरल की, एसपी की डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और चौकीदार की विलेज लेवल पे कर दी गई थी। और बाकी दरोगा की पोस्ट तो है ही जो थाना को लेकर के बनाई गई थी। 1902 में एक कमीशन बनाई जाती है और इस कमीशन ने फिर से पुलिस सिस्टम को रिव्यू किया और यहाँ पर इन्होंने क्या है कि दो नई चीज़ों को लेकर के आए जो कि स्पेशलाइज्ड पुलिस एजेंसी के रूप में आगे निकल कर के आई। यहाँ पर जो सीआईडी है वो लाया गया हर एक स्टेट में, हर एक प्रोविंस में for the investigation of specialised crime, और सेंट्रल लेवल पे इन लोगों ने इंटेलिजेंस ब्यूरो का बनाया जो कि अंडर होम डिपार्टमेंट रहेगा। और इनफैक्ट आज भी देखेंगे आप तो सीआईडी तो खैर काफ़ी चेंज हो गई है, सीआईडी हैज़ डिफरेंट मीनिंग, लेकिन फिर भी जो स्टेट पुलिस होती है वो अपने सीआईडी एक ब्रांच को बना करके रखी रहती है फॉर स्पेशलाइज्ड इन्वेस्टिगेशन। और हमारे जो सेंट्रल लेवल है वहाँ पर तो खैर रॉ और आईबी है ही। तो ये सारी की सारी जो शुरुआत की गई थी वो ब्रिटिश के ही टाइम से शुरुआत की गई थी। तो ये काम किया गया था हमारे पुलिसिंग सिस्टम में ब्रिटिशर के द्वारा।
जो कि अपने आप में काफ़ी सिग्निफिकेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास छोटी मोटी और भी डिस्कशंस है, जैसे कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में ज़्यादा कुछ खास डिस्कस करने को नहीं है, because things are very straightforward. दो तीन चीज़ें ही हैं जिसको कि आपको याद करना है, रट्टा मार लेना है। इनफैक्ट दो नाम आपको ज़रूर याद रखना है, एक है लॉर्ड मायो का, लॉर्ड मायो, और दूसरा आपको नाम याद रखना है, this is मायो, और दूसरा नाम याद रखना है लॉर्ड रिपन का। इन दोनों लोगों ने बेसिकली जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है उसकी नींव रखी थी, and in fact Magna Carta of local self government ये जो है रिपन ने ही स्टार्ट किया था। तो besideing in the beginning of presidency town even before the act of 1858, ये जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है वो स्टार्ट होती है। इन 1864 एक नई पॉलिसी आती है जिसने, ये ध्यान रखना है कि 1861 वाली जो पॉलिसी थी, 1861 वाला जो एक्ट आया था बेसिकली, इस एक्ट ने कुछ हद तक लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की शुरुआत कर दी थी। इनफैक्ट अगर बोला जाए कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की शुरुआत कब और कहाँ से होती है तो आप बताएंगे 1861 वाले एक्ट से ही होती है। 1861 was initially under which there was provision for local self government. This was introduced by John Lawrence. John Lawrence उस समय जो है ये गवर्नर जनरल हुआ करते थे, इनफैक्ट वायसराय अब हो जाएंगे। The aim was basically to cope with the financial crisis. इस समय फाइनेंशियल क्राइसिस जो आ रही थी उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए था। बेसिकली फाइनेंशियल क्राइसिस भी आ रही थी क्योंकि इस समय फेमाइन बहुत ज़्यादा आ रहे थे, फेमाइन के कारण से ही चीज़ें बनाई जा रही थी। और यही कारण है कि आगे आ करके हम लोग देखेंगे कि फेमाइन के दौरान में यहाँ पर जो कमिटीज़ वगैरह बनाई गई थी उन्होंने भी रिकमेंडेशन यही दी थी कि we should deliver the financial, uh, this, uh, decentralization to the local government. Other important development in eighteen seventy, 1870 was Lord Mayo. Lord Mayo जो कि हम लोगों ने यहाँ पर नाम भी लिखा हुआ है, इन्होंने काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया था in terms of the financial resolution. This resolution जो है वो ultimately strengthen the municipal institution. Municipal corporation establish between 1872 to 1878 in the presidency town. बाद में हमारे रिपन साहब आते हैं और रिपन साहब ने भी अपनी काफ़ी अच्छी कंट्रीब्यूशन दी। इन्होंने बल्कि तो Magna Carta of local self government ही लिख डाला। He focused upon principle of election and control from outside. Greatest contribution was creation of sub division branch, taluka board and district board. ये जो बोर्ड्स हैं बेसिकली ये बना दिए गए थे। कर्जन के टाइम पे अगर बात किया जाए तो सीधी सी बात है, कर्जन के टाइम पर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है वो कहीं ना कहीं अपने बुरी स्थिति में आ गई थी। तो यहाँ पर ब्यूरोक्रेटाइजेशन बहुत ज़्यादा कर दिया गया था और हॉस्टाइल अप्रोच लिया गया था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को लेकर के। एक्ट ऑफ 1919 में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है वो एक ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट बन गई थी। अब ये ट्रांसफ़र हो गई थी प्रोविंशियल स्टेट में, और यहाँ पर जो इंडियन मिनिस्टर्स है बेसिकली वो किसी भी तरीके का कुछ खास डेवलपमेंट यहाँ पे कर नहीं पाए। हालांकि यहाँ पर इलेक्शन हुआ था और कई लोग जो है मेयर बने थे। मेयर में जो है राजेंद्र प्रसाद भी मेयर बने थे, सुभाष चंद्र बोस भी मेयर बने थे, तमाम लोग यहाँ पर मेयर बने हुए थे। जवाहरलाल नेहरू भी इनफैक्ट जो होता है मेयर बने थे, लेकिन काफ़ी बाद में बने थे। लेकिन फिर भी जो होता है यहाँ पर कुछ खास डेवलपमेंट हो नहीं पाई, इंडियन मिनिस्टर्स यहाँ पर कुछ खास कर नहीं पाए।
Institute of local self government remain weak institution और बाद में प्रेसिडेंसी अफेयर बन गया था। In fact after independence also जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है कुछ खास कर नहीं पा रही थी। 1859 से, सॉरी, 1959 से ही ये बातें चल रही थी और प-, जो बलवंत राय मेहता कमेटी है उन्होंने पंचायती राज या फिर कह लीजिए जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है उसके एम्पावरमेंट के लिए बहुत सारी रिकमेंडेशंस दिया था, जो कि अल्टीमेटली जाकर के 1993 में एक अच्छी खासी डेवलपमेंट के रूप में सामने आया था। So this was basically the development of local self government. आगे अगर बात किया जाए तो हमारे पास आती है फाइनेंशियल डेवलपमेंट। फाइनेंशियल डेवलपमेंट में अगर देखा जाए तो क्या कुछ चीज़ें की जा रही हैं, तो financial develop decentralisation and creation of single fund in the hands of government of India, that is revenue of India as a single fund. अब देखिए हम लोगों ने अभी बात किया था कि यहाँ पर फाइनेंशियल क्राइसिस आ रही थी। अब ये फाइनेंशियल क्राइसिस आने के पीछे रीज़न क्या था, फेमाइन था। फेमाइन था तो इसके लिए कमेटी बनाई गई थी और कमेटी का नाम था रिचर्ड स्ट्रैटी, जिसको कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में ही डिस्कस कर रखा है। So it was first to make definite proposal to reform the financial system in 1867। Mayo ने रेजोल्यूशन दिया अपना 1870 में, and this was the first step towards the financial decentralisation, जो कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। He fixed sum out of revenue of India to be given to the province for administration for certain services like police, education, road, health, prison. Next जो इंपॉर्टेंट मूव आया था वो लिटन की रेजोल्यूशन आई थी 1877 में, जो कि अपने आप में बहुत ही इनह्यूमेन थी। इन दिस जो मायो की स्कीम थी वो इनलार्ज कर दी गई थी। अब ये जो डिपार्टमेंट्स थे या जो एरियाज थे बेसिकली वो प्रोविंसेस को ट्रांसफ़र कर दिए गए थे और यहाँ से क्लोज वॉच होना शुरू हो गया, जैसे कि लैंड रेवेन्यू, एक्सरसाइज और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन। देखिए यहाँ पर ये ध्यान रखना है कोई लोकल सेल्फ गवर्नमेंट नहीं है, this is financial management. तो ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट किया जा रहा है। Lytton handed over a part of revenue from these specific department to the provinces, जो स्टेट के लोग थे उनको दे दिया गया था। रिपन ने हालांकि बाद में आकर के लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कराया और यहाँ पर इलेक्शन वगैरह करा दिया, जिससे कि अब ये ऑटोनॉमस हो गए थे। He abolished system to fixed grant which were, which, uh, were to be dis-, disposal of state. अब क्या है, जो भी फाइनेंशियल एक्सट्रीमिटीज़ थी या फिर कह लीजिए कि लिमिटेशंस थी वो सब खत्म हो गई, क्योंकि यहाँ पर फिक्स ग्रांट वाला जो सिस्टम था वो ख़त्म कर दिया गया। He introduced a new system, provinces to get entire income from certain source of income. Re-, provinces were to get fixed share of income from other sources as well. This was made quasi permanent by Curzon in 1904. बाद में एक कमीशन आती है जिसका नाम आपको बहुत ही ध्यान से याद रखना है, that is royal commission. इन्होंने क्या किया, डिसेंट्रलाइजेशन में क्या चीज़ें की जानी चाहिए इसको लेकर के बनाई गई थी 1907 में, ध्यान रखना है इसको। This system was made permanent in 1912 by the Lord Hardinge. और अल्टीमेटली फिर जो है फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन ये प्रोवाइड कर दिया गया था कि जो प्रोविंसेस वाले लोग हैं वो अपना खुद का फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन देखें और बाद वाले अपना देख लेंगे।
तो ये थी बेसिकली पूरी डिस्कशन हमारे ब्रिटिश के टाइम पीरियड में क्या-क्या डेवलपमेंट हुई थी, जैसे judicial, police, local administration, civil services और फिर फाइनेंशियल डेवलपमेंट। इसको आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा because, because these are very, these are having very factual details. और अगर कहीं कोई डाउट रहेगा तो फिर अपने डाउट को पूछिएगा। ईमेल और टेलीग्राम चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो उसको जा करके आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई डाउट रहेगा तो वहाँ पर आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.